स्पर्श मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल अब गैस्ट्रोएंटेरोलॉजी की सुविधा के साथ आपकी सेवा में साथ ही दे रहा है एंबुलेंस के लिए टोल फ्री नंबर की सुविधा one eight zero zero three zero nine one six one six. Sparsh multi speciality hospital, एक एहसास अपनेपन का।
नमस्कार दर्शकों, मैं सुरभि वर्मा और आप देखना शुरू कर चुके हैं Tirandaj. आज हम पहुंच चुके हैं रायपुर के हीरापुर में स्थित जरवाय गौठान में। वैसे तो प्रदेश भर में गोबर से अनेक वस्तुओं का निर्माण किया जा रहा है। आज गाय को अर्थव्यवस्था से जोड़ दिया गया है। आज हम आपको दिखाने जा रहे हैं गोबर का paint. जी हाँ, आपने सही सुना, गोबर का paint, जिसके इस्तेमाल से आप ना केवल अपने घर को सुंदर दिखा सकते हैं बल्कि अपने स्वास्थ्य को भी अच्छा बना सकते हैं। आज हमारे बीच मौजूद हैं इस फैक्ट्री के संचालक सहल साहू जी। आइए जानते हैं इनसे कि यह paint बाकी paint से अलग कैसे है और यह बनता किस प्रकार है। तो सर, मैं जानना चाहूँगी कि यह paint बाकी paint से अलग कैसे है?
अगर हम बाकी paint से बात करें तो सबसे पहले जो paint की क्वालिटी है, जो किसी भी paint या किसी भी घर में जब हम पो, पो, पुताई करवाते हैं तो एक जो सबसे बड़ा मुद्दा होता है paint का जो प्रॉपर्टी है। तो हमारे paint जो गाय का गोबर जो paint बना है उसकी सबसे बड़ी प्रॉपर्टी है एंटी फंगल, एंटी बैक्टीरियल, और जो इसका जो मेजर रिसर्च का काम चल रहा है वो है एक रेडिएशन। तो ये एंटी रेडिएशन भी प्रॉपर्टी के साथ आता है और इसके अलावा आपको और बहुत सारे इसके बेनिफिट्स हैं।
अगर हम ड्यूरेबिलिटी और चमक की बात करें तो इस पे क्या कहना है सर आप?
देखिए, ड्यूरेबिलिटी अन्य जो paint है मार्केट में उपलब्ध है उनसे कहीं भी ये ड्यूरेबिलिटी इसकी कम नहीं है। हम इसमें थ्री टू फाइव ईयर की ड्यूरेबिलिटी की गारंटी देते हैं। दूसरा, अगर हम चमक की बात करें तो हमारा paint एकदम चमकता नहीं है, लेकिन आपके स्वास्थ्य के लिए बेहतर paint है, हम इतना ज़रूर बोलना चाहेंगे।
अ, सर, अब चमक तो आपने बता दी कि कम है, तो अगर आप इसे लोगों के सामने लाना चाहेंगे तो वो किस बेसिस पे लाना चाहेंगे?
मैं बोलना चाहूँगा कि लोगों के लिए आपका paint का चमक होना ज़्यादा महत्वपूर्ण है या आपका स्वास्थ्य ज़्यादा महत्वपूर्ण है? तो मेरा मानना है कि लोगों का जवाब होगा स्वास्थ्य ज़्यादा महत्वपूर्ण है, और इसी दृष्टिकोण के साथ हमने ये paint बना रहे हैं और लोगों को बेच भी रहे हैं।
अ, सर, मार्केट में जो मिल रहे paint हैं उसके अकॉर्डिंग इसका रेट कैसा है या फिर सेम ही रेट है?
आज मैं आपको बताना चाहूँगा जो मार्केट में एंटी फंगल, एंटी बैक्टीरियल जो पेंट्स उपलब्ध हैं वो कहीं ना कहीं साढ़े तीन सौ, चार सौ रुपये लीटर से स्टार्ट होता है। लेकिन आज अब हमारे paint की बात करें तो वो डेढ़ सौ रुपये लीटर जो हमारा paint उपलब्ध है उसमें भी ये प्रॉपर्टी आपको मिलेगा।
सर, हम देखना चाहेंगे कि गोबर का paint बनता किस प्रकार है। फर्स्ट स्टेप क्या होता है सर इस paint को बनाने का?
ये आप देख पा रहे हैं, ये हमारा मिक्सिंग मशीन है। इसमें गाय का गोबर आता है, एक दिन दो दिन जो पुराना गाय का गोबर होता है हम इसमें इस टैंक में डालते हैं। टैंक में डालने के बाद क्या होता है, कि इसको हम मिक्स करते हैं, एक घंटा दो घंटा प्रॉपर मिक्स करते हैं। मिक्स करने के बाद यहाँ से जो मटेरियल रेडी होता है वो बिल्कुल स्लरी जैसा होता है। ये स्लरी डिस्चार्ज होके इस मशीन पे आता है।
सर इस मशीन को क्या कहेंगे?
इस इस मशीन का नाम है डी वाटरिंग मशीन। ये क्या करता है कि जो गाय के गोबर का जो मेन हमारा कंपाउंड होता है, जो लिक्विड हमें चाहिए, वो लिक्विड हमें मिल जाता है अलग से।
डीवाटरिंग
आप जैसे नीचे देख पा रहे हैं ये लिक्विड है और फाइबर पार्ट उसका अलग हो जाता है। तो फाइबर से हम पुट्टी हो गया, दिया हो गया, बहुत मल्टीपल टाइप के प्रोडक्ट्स रेडी कर सकते हैं। मगर हमें पेंट बनाने के लिए ये लिक्विड की आवश्यकता होती है। ये लिक्विड हमने यहाँ से स्ट्रैक कर लिया। अब इसको हम लिक्विड को स्ट्रैक करने के बाद आगे प्रोसेस के लिए ये पाइप के थ्रू फैक्ट्री के अंदर चला जाता है।
पाइप के थ्रू जाता है।
ये पाइप के थ्रू अंदर चला जाता है।
सर तो ये टैंकर्स जो लगे हैं उसकी क्या भूमिका है?
ये इसमें जैसे हम अभी क्या है फुल कैपेसिटी में अगर हम मैन्युफैक्चरिंग चालू करते हैं तो हम इन टैंक्स का इस्तेमाल करेंगे जहाँ पर 2000 लीटर डे में हम अगर हमें बनाना होगा, इनमें स्टोर होता है, स्टोर करके फिर हम अंदर पंप कर देते हैं। तो इनका पर्पस यही है अभी यहाँ पर।
Sudhir x-ray and diagnostic, तकनीक नई, भरोसा पुराना। Advance MRI, multi slice CT scan, digital x-ray, 5D and 4D colour ultra sonography. Sudhir x-ray and diagnostic.
अब जैसे हमने देखा वहाँ पर कि हमारा लिक्विड लगभग रेडी हो गया। लिक्विड रेडी होने के बाद इस पाइप के थ्रू यहाँ पर आता है, फिर इसको हम इस मशीन में डालते हैं। इसको हम बोलते हैं ब्लीचिंग टैंक। तो जो गाय का गोबर होता है, आप देखे हो कि बिल्कुल काला कलर का होता है या ब्राउनिश कलर होता है।
जी।
तो इस टैंक में आने के बाद हम उसको 100 डिग्री पे हीट करते हैं। हीट करने का पर्पस ये होता है कि उसमें जो भी अशुद्धियाँ होती है, जो सारी चीज़ें होती हैं, वो ख़त्म हो जाती हैं। और हीट करने के बाद इसमें हाइड्रोजन पेरोक्साइड और कास्टिक सोडा डालते हैं, जिससे उसका कलर ब्राउनिश की ओर बढ़ जाता है। और एक दिन इसको यहाँ पर छोड़ देते हैं। छोड़ने के बाद क्या होता है कि अब ये जो कॉन्सेंट्रेटेड लिक्विड तैयार हुआ है, यहाँ से जो लिक्विड तैयार हुआ है वो लिक्विड हम आपको दिखा देते हैं। ये लिक्विड फिर हम यहाँ से निकाल कर आगे पेंट बनाने के लिए प्रोसेस में इस्तेमाल करते हैं। ये बिल्कुल ऐसा लिक्विड होता है।
जैसे कि ये तो पानी अभी जो ब्राउन कलर का आ रहा है तो इसमें कुछ ऐड करते होंगे।
अब ये ये हमने यहाँ से ये लिक्विड लिया। लिक्विड को इसमें ये ड्रम में हम लाते हैं। जितनी हमें क्वांटिटी में पेंट बनाना है उस क्वांटिटी के अकॉर्डिंग सारे रेशियो डलते हैं और इसमें अलग-अलग प्रोडक्ट डलते हैं। जैसे अगर हम पेंट को छुएँ तो हमारे हाथ में ना लगे, वो धूप को सह सके, पानी को सह सके, तो ये सारी प्रॉपर्टीज़ के लिए हम इसमें जो प्रोडक्ट डलते हैं वो टोटली ऐसे प्रोडक्ट हैं जो कहीं से भी आपके स्वास्थ्य के लिए हार्मफुल नहीं है। तो इस
सर क्या क्या प्रोडक्ट का यूज़ करते हैं सर आप इस paint बनाने के लिए?
इसमें बेस हम इसमें सबसे पहले जो होता है टाइटेनियम डाइऑक्साइड्स होते हैं, बाइंडर्स होते हैं और एक्सटेंडर्स होते हैं। ये अलग-अलग कैटेगरी के प्रोडक्ट हैं, जैसे कैल्शियम कार्बोनेट हो गया, टाल्क हो गया। ये प्रोडक्ट इसमें अलग-अलग मात्राओं पे अलग-अलग स्पीड पे डलते हैं और इसमें मिक्सिंग करने के 3 से 4 घंटा हम इसमें मिक्सिंग करते हैं। मिक्सिंग करने के बाद हमारा फाइनल पेंट रेडी होता है, जिसको हम अभी आपको आगे दिखाएंगे कि पेंट हमारा फाइनल जो प्रोडक्ट होता है वो कैसे होता है। जैसे आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, ये अभी ये बनने के प्रोसेस में है, जहाँ पर आपको वो हमने वैसा लिया, इसमें और भी प्रोडक्ट मिक्स किया, मिक्स करने के बाद बिल्कुल ये वाइट हो जाता है।
सर इसका पैकेजिंग के बारे में जो
पैकेजिंग जैसे जनरली जो मार्केट में पेंट जैसा पैकेजिंग होता है वैसे ही पैकेजिंग है, बट हम इसमें आपको एक डिब्बा खोल के दिखा देते हैं कि ये जब पैकेजिंग होता है और पैकेट के अंदर पेंट कैसा दिखता है, जिससे आपको आपके और आपके व्यूअर्स को भी ये एक आइडिया हो जाएगा कि भाई पेंट बन के कैसा रेडी रहता है। ये आप देख सकते हैं यहाँ पर ये इमल्शन पेंट है जो बिल्कुल बनकर रेडी है और ये पैक्ड हो चुका है।
सर इसकी डिफरेंट कलर्स हैं या फिर कुछ सेलेक्टेड कलर्स हैं?
जैसे बेस जो होता है हमारा मैन्युफैक्चरिंग वाइट कलर में होता है।
जी।
आपको जो भी कलर चाहिए, अलग-अलग सेट्स होते हैं, उन सेट के अकॉर्डिंग आपको डिफरेंट डिफरेंट कलर मिल जाएंगे। किसी भी सेट का आप, जैसे आपके पास एक ब्राउज़र मिलेगा, उस ब्राउज़र में आप सेलेक्ट कीजिए, वो कलर आपको इससे बन जाएगा।
सर ये अष्टलाभ यहाँ पे जो लिखा है उसका क्या अर्थ है?
अब हम बात कर रहे हैं गाय के गोबर की पेंट और नॉर्मल पेंट। तो गाय के गोबर से आपको क्या फ़ायदा है, उस फ़ायदे की बात कर रहे हैं अष्टलाभ। जैसे आपको कुछ मैं मेजर बता दूं तो सबसे पहला ये इको फ्रेंडली है, कोई भी इसमें ऐसा केमिकल या ऐसा मिक्स नहीं है। दूसरा नेचुरल थर्मल इंसुलेटर है ये, मतलब गाय के गोबर डलने की वजह से इसका इंसुलेशन करता है, जहाँ पर आप धूप में, जैसे गर्मी के दिनों में आपका थोड़ा ठंडा रहेगा, ठंड के दिनों में थोड़ा सा, तो ये मैं थोड़ा सा आपको कहीं ना कहीं आएगा। दूसरा नॉन टॉक्सिक्स है, हैवी मेटल्स कुछ भी नहीं डले हुए हैं इसमें, और कॉस्ट इफेक्टिव, सबसे बड़ी चीज़ जो है पेंट की क्वालिटी के साथ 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 ये कॉस्ट इफेक्टिव भी है।
तो जैसा कि आपने देखा कि किस प्रकार छत्तीसगढ़ में गोबर का पेंट बन रहा है। केमिकल वाले पेंट के मुकाबले यदि आप इस पेंट से हुए मकान में सांस लेते हैं तो यह आपके स्वास्थ्य को किसी भी प्रकार से नुकसान नहीं पहुंचाएगा। ऐसे ही नई अपडेट्स के लिए बने रहिए Tirandaj के साथ। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही हमारे ऐप Tirandaj को इंस्टॉल कीजिए। मेरे सहयोगी प्रशांत कुशवाहा के साथ सुरभि वर्मा की रिपोर्ट।